तो चलो शुरू करते हैं आज का current affair revision session. Last week में नहीं था, ठीक है, तो आने वाले अगले वीक में भी आपका मैं वीकली current affair भी लूँगा। ये साथ ही साथ आपका रिवीजन भी रहेगा, आपका current affair का सेशन डेली अपलोड हो रहा है। साथ ही साथ मेरा सेशन जो आपका रहता है लाइव वो हमेशा आपके साथ रहेगा संडे, सैटरडे या संडे को। कल मैच था इसलिए सेशन आज कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। देखो आज का पहला सवाल, ये पहला सवाल क्या कह रहा है, फास्टेस्ट हजार रन बनाए हैं वर्ल्ड कप में किसने? फास्टेस्ट हजार रन बनाने वाला कौन सा खिलाड़ी है? देखो इसका आंसर थोड़ा ट्रिकी है, इसके आंसर दो है, एक रोहित शर्मा है और दूसरे है डेविड वार्नर। पर इसका सही जवाब है डेविड वार्नर। इन्होंने फास्टेस्ट बनाया है रोहित शर्मा से पहले, ठीक है। रोहित शर्मा ने भी थाउजेंड रन बनाया है फास्टेस्ट, ठीक है, किसमें? वर्ल्ड कप में। अब यहाँ पे देखो रोहित शर्मा की बात करूँ तो इसके पास कितना है, सेवन हंड्रेड है, सेवन इसको बोलते हैं टन्स, ठीक है। विराट कोहली वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन किसने बनाया है? विराट कोहली ने। देखो यह है अपने Rohit Sharma, captain of Indian cricket team, fastest one thousand run in world cup, most seven ton in world cup. Sachin के कितने शतक है पूरे वर्ल्ड कप में? छह। रोहित शर्मा के कितने हैं शतक? सात। आगे देखो ये है विराट कोहली, फास्टेस्ट पच्चीस हजार रन बना है इंटरनेशनल क्रिकेट में, फास्टेस्ट चौदह रन बना है वनडे क्रिकेट में। उनके पास सेवेंटी सेवन हंड्रेड है। सचिन के कितने हैं? सौ है। इनके कितने हैं? सेवेंटी सेवन है। Highest run scorer in world cup, इन्होंने अभी सचिन तेंदुलकर का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। मतलब हाईएस्ट रन पूरे वर्ल्ड कप में, कंबाइंड वर्ल्ड कप में बोला जाए तो किसके थे? रोहित शर्मा, अपने सचिन तेंदुलकर के, लेकिन उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया और ये रिकॉर्ड अभी इनके पास आ गया है विराट कोहली के पास। अगला सवाल देखो, अगला सवाल ये क्या कह रहा है, वर्ल्ड पोस्टल डे ये किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड पोस्ट डे ये माना जाता है नौ अक्टूबर के दिन। इसके एक दिन बाद दस अक्टूबर को क्या मनाते हैं? नेशनल पोस्ट डे, ठीक है। पोस्ट कहाँ किस में आता है? मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है, ठीक है। मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन के मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव, ठीक है। अक्टूबर की बात करूं तो 24 अक्टूबर को कौन सा डे होता है? यूनाइटेड नेशन डे, जिसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। यहाँ पे देखो 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर को कौन सा डे होता है? वर्ल्ड फूड डे, ठीक है, फूड डे। ये किस लिए मनाया था? F A O, food and agriculture organisation, जिसका हेडक्वार्टर है रोम में। रोम कहाँ पे है? इटली में है। ये 16 अक्टूबर के दिन मनाता है, इसलिए इसको वर्ल्ड फूड डे मनाते हैं। ये है भाई साहब कौन? देखो लॉर्ड डलहौसी, ठीक है। और एक आदमी है कौन? लॉर्ड डफरिन। इसका मैं मेंशन आपको बाद में कर दूंगा, ठीक है। एक लॉर्ड डलहौसी है और ये लॉर्ड, ये है लॉर्ड डलहौसी। इन्होंने क्या क्या किया है? रिफॉर्म लेके आए। कौन सा? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है, ठीक है। दूसरा, इन्होंने रेलवे भारत में लेके आए। तीसरा, इन्होंने पोस्टल सर्विस भारत में लेके आए। चौथा, इन्होंने टेलीग्राफ सर्विस भारत में लेके आई। हालांकि 2014 में टेलीग्राफ सर्विस अभी बंद हो गई है। नेक्स्ट, ये सवाल देखो, फिफ्टी सेकेंड जीएसटी काउंसिल की मीटिंग किसने चेयर की है? जीएसटी की बात करूं तो देखो प्रथम करेक्ट है आपका, ठीक है। जीएसटी की बात करूं तो जीएसटी की मीटिंग कौन हेड करता है? उसका सही जवाब है फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है भारत की? निर्मला सीतारमन। ये पहली महिला है पूरे भारत की जो महिला फाइनेंस मिनिस्टर बनी है। धर्मेंद्र प्रधान कौन है? भारत के एजुकेशन मंत्री है। एस जयशंकर कौन है? भारत के फॉरेन मिनिस्टर है। नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर। देखो यहाँ पे जीएसटी की बात करो तो जीएसटी चार तरह के है, 5, 12, 18, 28। उसके बाद जीएसटी के टाइप कितने हैं? आई एक integrate GST, central GST, union territory GST और स्टेट जीएसटी। नेक्स्ट, चेयरमैन कौन है जीएसटी के? Finance minister. पहले प्रेसिडेंट कौन है जीएसटी काउंसिल के? अरुण जेटली। उसके बाद सेकंड प्रेसिडेंट कौन है जीएसटी काउंसिल के? निर्मला सीतारमन। नेक्स्ट, जीएसटी के फादर किसको बोला जाता है? अटल बिहारी वाजपेयी जी को। नेक्स्ट, ब्रांड एम्बेसडर कौन है जीएसटी के? अमिताभ बच्चन। नेक्स्ट देखो, जीएसटी कमेटी की किसके कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद बनी थी? विजय केलकर कमेटी। आसाम ये पहला राज्य बना था जिन्होंने जीएसटी रिकमेंड किया था। फ्रांस पहला देश है जिन्होंने जीएसटी लागू किया था 1776 में। 40 लाख और 20 लाख ये लिमिट है, 40 लाख बड़े बिजनेस के लिए, 20 लाख छोटे बिजनेस के लिए कि आपको जीएसटी भरना है। नेक्स्ट, 15 डिजिट का जीएसटी का नंबर होता है। अगला सवाल देखो, देखो ये सवाल क्या कह रहा है, बिहार के बाद किस चीफ मिनिस्टर ने अनाउंस किया है कि हम भी कास्ट सेंसस अभी लाएंगे? ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है राजस्थान। राजस्थान में अभी नवंबर महीने में चुनाव होने वाले हैं। कितने सीटों के लिए? 230 सीटों के लिए।
दो सौ सीटों के लिए, दो सौ सीटों के लिए यहाँ पे चुनाव होने वाले हैं। बिहार में कितना सीट है? दो सौ अड़तीस सीट है। और पंजाब में कितना है? एक सौ उन्नीस। इसमें से बानवे सीट खाली आम आदमी पार्टी जीत गया है, पूरा कांग्रेस का और बीजेपी का सुपड़ा साफ किया था यहाँ पे। देखो यहाँ पे कास्ट सेंसस की बात को, जब बिहार में कास्ट सेंसस हुआ था तब EBC, extremely backward class, SC और ओबीसी कितने इतने परसेंट थे। उसके बाद सेंसस की बात को तो 1872 में पहला सेंसस आया था लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। उसके बाद 1881 में पहला सेंसस हुआ था जो 10 साल में एक बार होता है वो, और ये 1947 के बाद ये सातवां सेंसस अभी चल रहा है। नेक्स्ट सेंसस की बात करूँ तो उसी में से पता चलता है भारत में 640 डिस्ट्रिक्ट है, 28 स्टेट है और 8 यूटी है, और बहुत सारी जानकारी उसमें मिलती है। 15 डिजिट का ये जीएसटी नंबर होता है, ये शायद इधर से आएगा, ठीक है, चलो आगे। नेक्स्ट, बिहार के सीएम कौन है? नीतीश कुमार। उसके बाद बिहार के गवर्नर राजेंद्र आर्लेकर। बिहार डे कब होता है? 22 मार्च। वाल्मीकि और कैमूर टाइगर रिजर्व बिहार में है। नेक्स्ट, सीट कितनी है लोकसभा विधानसभा की? 238 सीट है विधानसभा की फॉर बिहार और 40 सीट है लोकसभा के लिए फॉर बिहार। नेक्स्ट, कौन से देश ने टॉप किया है in medal tally of Asian Games 2023? देखो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है चाइना ने टॉप किया है एशियन गेम्स के मेडल टैली में। देखो यहाँ पे एशियन गेम्स में चाइना ने टॉप किया, इंडिया चौथे स्थान पर है, 107 मेडल। आपको ये पता होना चाहिए मेडल कितने हैं, 28, 38 और 41। ये नंबर पेयर की तरह 28, 38, 41, ये आपको पता होना चाहिए, gold, silver, bronze. Next, Tokyo Olympic में कौन था टॉप पे? यूएसए, इंडिया का रैंक 48। नेक्स्ट, टोक्यो पैरा ओलंपिक में कौन था टॉप? चाइना, इंडिया 24। उसके बाद विंटर ओलंपिक में टॉप कौन था? Norway, India 0। Commonwealth games में टॉप कौन था? 2022 की बात करो, ये इसमें टॉप किया था ऑस्ट्रेलिया ने और इंडिया का रैंक था चौथा। अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है? India first roof cycling track, roof cycling cycling track ये किस शहर में अभी ओपन किया जाएगा? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है हैदराबाद। अभी देखो सिटी का मैं डिस्कशन करता हूं आपके सामने। देखो प्रथम करेक्ट है, ज्योतु करेक्ट। देखो इसका क्या है, पहला Mumbai tree city of the world 2022। Next Amravati को बोला जाता है justice city, Sanchi solar city, Akola cotton city. क्यों? देखो ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि 7 अक्टूबर को कॉटन डे अभी मनाया गया है, ठीक है। और ये भी ध्यान दो कि गुजरात मोस्ट कॉटन प्रोड्यूस होता है, ठीक है, गुजरात में सबसे ज्यादा कॉटन प्रोड्यूस होता है। अकोला को बोला जाता है कॉटन सिटी। और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र को क्या बोला जाता है? मोस्ट कॉटन टेक्सटाइल मिल्क कहां पे है? महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट देखो अगला क्या कह रहा है, सातवां सवाल देखो। सातवां सवाल है प्रोजेक्ट उद्धव, उद्भव, ठीक है, प्रोजेक्ट उद्भव यह भी कौन से डिफेंस विंग ने भी <clears throat> कौन से डिफेंस विंग से रिलेटेड है? ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है इंडियन आर्मी से रिलेटेड है प्रोजेक्ट उद्भव। ठीक है, देखो डिस्कशन यहां पे आएगा। देखो आर्मी, आर्मी डे 15 जनवरी, चीफ कौन है? Manoj Pande. Next Indian air force 8 October, chief कौन है? We are Chaudhary. Indian navy 4 December day होता है, आर हरिकुमार इसके चीफ है। नेक्स्ट आईसीजी, आईसीजी मतलब क्या है? देखो इंडियन कोस्ट गार्ड, ये 1 फरवरी को इनका दिन मनाते हैं और राकेश पाल इसके चीफ है। Next, next question, next question क्या बोल रहा है? नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स किसको मिला है? नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स किसको मिला है? ठीक है, देखो इसका सवाल आसान है याद रखने के लिए। देखो इकोनॉमिक्स की बात है, इकोनॉमिक्स का मतलब पैसा, पैसा कैसे आएगा? गोल्ड से आएगा। इकोनॉमिक्स का मतलब है पैसा, पैसा किससे आएगा? गोल्ड से आएगा। तो गोल्ड ऑप्शन में कहाँ पे है? गोल्डिन, क्लॉडिन गोल्डिन, इसको मिला है इको, इकोनॉमिक्स में गोल्ड, नोबेल प्राइज मिला है। इकोनॉमिक्स में गोल्ड मिला है, सॉरी नोबेल प्राइज मिला है इन इकोनॉमिक्स, किसको? क्लॉडिया गोल्डिन को। अभी अमर्त्य सेन की बात करूं तो ये <clears throat> 1998 में ये इनको भारत की तरफ से मिला था नोबेल। अभिजीत बनर्जी इनको मिला था 2019 में नोबेल। जॉन फोसे इनको मिला है क्या? इनको मिला है लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल 2023 में। और नरगिस मोहम्मदी इनको मिला है नोबेल इन पीस के क्षेत्र में। अब यहाँ पे देखो नोबेल का डिस्कशन करते हैं। नोबेल कब शुरू हुआ था? 1901 में हुआ था। उसके बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और पीस, इन पांच क्षेत्रों में नोबेल दिया जाता है। साथ ही साथ छठवां कौन सा क्षेत्र है? इकोनॉमिक्स, जो 1968 में तरफ से जिनको इकोनॉमिक्स में नोबेल मिला था। उसके बाद रविंद्रनाथ टैगोर जी पहले भारतीय, इनको नोबेल प्राइज मिला था 1913 में for the, uh, literature of Gitanjali. आगे देखो यहाँ पे सीवी रमन, इनको फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिला 1930 में, समझे। उसके बाद मदर तेरेसा को मिला है 1979 में पीस के क्षेत्र में नोबेल प्राइज। कैलाश सत्यार्थी को मिला है 2014 में नोबेल प्राइज। उसके बाद अभिजीत बनर्जी 2019 में इको के लिए नोबेल प्राइज। और अब तक 5 भारतीयों को मिला है नोबेल प्राइज। टोटल इंडियन को मिला है नोबेल प्राइज वो है 12।
ये याद रखो, टोटल नोबेल प्राइज मिला है इंडियन को, 12 इंडियन है जिनको नोबेल प्राइज मिला है, पर भारतीय कौन है उसमें से 5 लोग भारतीय इनको मिला है। जैसे पहले है रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरे है सीवी रमन, तीसरे है मदर तेरेसा, चौथे है कैलाश सत्यार्थी, पांचवे है कौन, अमर्त्य सेन। इन 5 जो इंडियन सिटीजन है इनको मिला है नोबेल प्राइज। बाकी के लोग भी है जैसे अभिज-, अभिजीत बनर्जी भी है, हरगोविंद खुराना भी है, वो इंडियन ओरिजिन है, वो 7 है टोटल। आगे देखो, समझ आ रहा है मेरी, मैं जो बता रहा हूं? ओके, थम्स अप करना अगर समझ आ रहा है तो। अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, तमिलनाडु का इंटरनेशनल क्रूज सर्विस, तमिलनाडु के साथ इंटरनेशनल क्रूज सर्विस कौन सा देश अभी स्टार्ट कर रहा है? ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? श्रीलंका। श्रीलंका स्टार्ट कर रहा है तमिलनाडु के साथ इंटरनेशनल क्रूज सर्विस। देखो अब यहाँ पे <clears throat> डिस्कशन, दुनिया का सबसे बड़ा longest cruise river cruise service, इसका नाम क्या है? <clears throat> एमवी गंगा विलास। बिहार से ब्रह्मपुत्र आ, आसाम तक जाने वाला रिवर क्रूज सर्विस है ये। नेक्स्ट, तमिलनाडु की बात देखो, सवाल तमिलनाडु का है, डिस्कशन तमिलनाडु का। सीएम कौन है? M K Stalin, governor R N Ravi. Tamil Nadu में सबसे ज्यादा डोमेस्टिक टूरिस्ट आते हैं, उसके बाद कैपिटल है इसकी चेन्नई। अगला सवाल देखो, नेशनल किशोर कुमार अवार्ड अभी किसे दिया गया है? नेशनल किशोर कुमार अवार्ड ये किसे दिया गया है? देखो इसका सही जवाब, ये वन लाइन सवाल है, इसे आपको रटना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? धर्मेंद्र जी को मिला है Kishore Kumar award, national Kishore Kumar award. Uttam Singh इनको मिला है लता मंगेशकर अवार्ड। ये दोनों अवार्ड दिए जाते हैं मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से। वहीदा रहमान जी को कौन सा अवार्ड मिला है? दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला है। ठीक है, आशा पारेख को भी मिला है दादा साहेब फाल्के, ये 2021 के लिए था, ये 2020 के लिए था। ठीक है, इनको। और Sudha Murty global Indian award UK की तरफ से अवार्ड दिया जाता है, ग्लोबल इंडियन अवार्ड मिला है सुधा मूर्ति को। Next, after the attack of which organisation did Israel declare war? Israel ने वॉर घोषित किया है कौन से आतंकवादी संगठन ने अटैक करने के बाद? दो ये आपको पता होना चाहिए, इसको बोलते हैं करंट अवेयर, करंट अवेयरनेस पता चलता है इससे कि इसराइल पे अटैक हुआ है, दुनिया को पता है, पर उस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? इसका सही जवाब है हमास। इसका सही जवाब क्या है? हमास टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इसको, इसके अटैक के बाद इसराइल ने वॉर डिक्लेयर कर दिया है। अलकायदा और तालिबान दोनों पाकिस्तान और अफगानिस्तान में ब-, अ, पले बड़े हुए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। बोको हराम ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नाइजीरिया में बसे एक बड़ा बहुत खतरनाक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। जैश ए मोहम्मद पाकिस्तान में बैठा हुआ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। Wagner group very very important, Wagner group ये रशिया से बिलोंग करता है, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं पता है आपको? It is a private army. आपने देखा है कभी प्राइवेट आर्मी? रशिया के पास वैगनर ग्रुप है, इसे बोलते हैं प्राइवेट आर्मी, ठीक है। देखो यहाँ पे कुछ जैसे बात आई किसने वॉर डिक्लेयर किया, खुफिया एजेंसी की बात आती है, ठीक है। दुनिया ने पूछा कि मोसाद क्या कर रहा था, मोसाद कहाँ पे था। जैसे जब भारत में 2008 में अटैक हुआ था, पाकिस्तान ने अटैक किया था भारत पे ताज होटल में, तब भारत को पूछा आईबी सो रही थी क्या, रॉ सो रहा था क्या। इस तरह से मोसाद को भी पूछा जा रहा है। तो आपको यहाँ देखेंगे कि कौन से देश की इंटेलिजेंस एजेंसी कौन सी है, CIA, FBI, NSA, national security agency, ये यूएसए की है। नेक्स्ट बीएनडी, ये सिक्योरिटी एजेंसी किसकी है, जर्मनी की। Next NSG, national security guard, national investigation agency, raw, IB किसकी है, भारत की। नेक्स्ट मोसाद किसकी है, इसराइल की। और एम सिक्सटीन किसकी है, यूके की है। Very very important. ISI, ISI Pakistan की है। आईएसआई का फुल फॉर्म क्या है, intelligence service, intelligence service institution, समझे। नेक्स्ट ये सवाल क्या कह रहा है, देखो स्पिनोजा प्राइस, स्पिनोजा प्राइस ये क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड है, किसे दिया गया है स्पिनोजा प्राइस। देखो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है जोईता गुप्ता को मिला है स्पिनोजा प्राइस। यहाँ पे देखो ऑप्शन का डिस्कशन अगर मैं करूँ तो Shreya Ghodawat she change climate के लिए ब्रांड एम्बेसडर है ये। Alia Mir wild life conservation award मिला है क्योंकि ये वाइल्ड लाइफ एनिमल को रेस्क्यू करती है, इनकी इस वजह से इनको वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का अवार्ड दिया गया है। Purnima Devi Barman champion of the earth award, और अलेक्जेंडर कोराप इनको मिला है गोल्डमैन प्राइज, ये एनवायरनमेंट के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट ये म्यूरा वन रॉकेट ये कौन से देश ने अभी लॉन्च किया है? म्यूरा वन ये रॉकेट किसने लॉन्च किया है? ये इसने लॉन्च किया है स्पेन ने। जो अलग सवाल होते हैं ये सवाल एग्जाम में पूछे जाने की आशंका बहुत ज्यादा होती है। जैसे जापान का एक रॉकेट था, आपको पता होगा, इसका नाम क्या है, स्लिम, ठीक है। जैसे रशिया का कौन सा, अ, एक सैट मिशन था, लूना। स्पेसएक्स का कौन सा मिशन है एक, स्टारलिंक। इंडिया का कौन सा है, चंद्रयान, गगनयान, ऐसे बहुत सारे। यूएसए का आर्टेमिस, देखो मैंने लिखा भी होगा यहाँ पे, देखते यहाँ पे देखो ना, देखो इस इसरो और नासा का दोनों मिलके बना रहे निसार। नेक्स्ट लुपेक्स किसका है? इंडिया और जापान का। नेक्स्ट स्टारलिंक और स्टारशिप स्पेसेस का है, इलॉन मस्क के चेयरमैन है। आर्टेमिस यूएसए का है और रशिया का कौन सा है? लूना है। जापान का कौन सा है? स्लिम है। अगला देखो ये सवाल क्या कह रहा है, 35% वुमन रिजर्वेशन जॉब में देने वाला कौन सा राज्य है? 35% रिजर्वेशन देने वाला राज्य कौन सा है? देखो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश अभी देगा 35% वुमन रिजर्वेशन। या देखो 1/3 रिजर्वेशन पंचायत में ही दिया जाता है। नेक्स्ट 78 फीमेल अभी 2019 के लोकसभा के इलेक्शन में अभी चुनी गई थी ये, और तब अब तक के इतिहास में ये हाईएस्ट है, ये सवाल एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट फीमेल का रेट क्या है, रेशियो क्या है भारत में? 1000 में से 940 फीमेल है। अगर मैं मोस्ट फीमेल की बात करूं तो केरला में सबसे ज्यादा महिला है, एक हज़ार अट्ठावन, एक हज़ार पुरुषों के पीछे एक हज़ार अट्ठावन महिला है। और सबसे कम रेशो कहाँ पे है? हरियाणा में है, 1000 फीमेल है तो eight double three double seven female है। नेक्स्ट निर्मला सीतारमन भारत की पहली महिला फाइनेंस मिनिस्टर है। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्राइम मिनिस्टर है। सुचेता कृपलानी भा-, सुचेता कृपलानी भारत की पहली महिला चीफ मिनिस्टर है। सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला गवर्नर है। आनंदी गोपाल जोशी भारत की पहली महिला डॉक्टर है। देखो यहाँ पे लिखा है मैंने, ओके। और प्रतिभा पाटिल भारत की पहली राष्ट्रपति है महिला। उसके बाद द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली ट्राइबल राष्ट्रपति है जो एसटी कम्युनिटी से बिलोंग करती है, संथाल ट्राइब से बिलोंग करती है। उसके बाद मीरा कुमार भारत की पहली महिला लोकसभा स्पीकर है। तो इस फैक्ट सब आपको पता चल गए। प्रथम inter service intelligence, okay, thanks for correcting प्रथम। चलो आगे, ये सवाल है कलारी ऑफ विच स्टेट और UT has been granted GI tag. Kalari GI tag ये कौन से राज्य का है? जम्मू कश्मीर का है। देखो जीआई टैग का डिस्कशन, तमिलनाडु में सबसे ज्यादा जीआई टैग अभी मिले हैं 2023 में। चेन्नई में जीआई टैग का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट, पहला जीआई टैग किसो दी-, किसे दिया गया था? 2004 में दार्जिलिंग टी को। पॉपुलर जीआई टैग कौन सा है? हैदराबादी बिरयानी। अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, which Indian cricketer has recently been selected as a brand ambassador for Jio Mart. अब जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर अभी किसे बनाया गया है? इसका सही जवाब क्या है? एमएसडी। एमएसडी मतलब आपको तुरंत पता होना चाहिए, महेंद्र सिंह धोनी, ठीक है।
देखो डिस्कशन यहाँ पे आएगा ब्रांड एम्बेसडर का एमएसडी किसके है? जियो मार्ट के है। दूसरे एमएसडी मतलब महेंद्र सिंह धोनी स्वराज मोटर के है। आगे ऋषभ पंत डिज्नी हॉटस्टार के भी है। आप अभी वर्ल्ड कप चल रहा है, आप देख रहे होंगे ऋषभ पंत का ऐड चलता है पूरे सब भारतीय क्रिकेटर के साथ। जरा एक मिनट रुकना। ओके देखो यहाँ पे नेक्स्ट देखो राहुल द्रविड़ भारत पेट्रोलियम के ब्रांड एम्बेसडर है। नेक्स्ट शेफाली वर्मा सीएट टा कार टायर की कंपनी है, इसकी ब्रांड एम्बेसडर है। नेक्स्ट संजीव कपूर इंडियन ऑयल के ब्रांड एम्बेसडर है और शुभमन गिल टाटा मोटर्स के ब्रांड एम्बेसडर है। नेक्स्ट ये सवाल देखो, Sammakka Sarakka tribal university, Sammakka Sarakka tribal university ये कहाँ पे अभी बनाई गई है, एस्टेब्लिश की गई है? इसका सही जवाब क्या है? तेलंगाना में ये इंट्रोड्यूस की गई है समक्का सरला ट्राइबल यूनिवर्सिटी। देखो यहाँ पे डिस्कशन, मणिपुर भारत की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट गुजरात भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी है जो वडोदरा में है। नेक्स्ट पहली फीमेल डॉक्टर आनंदी गोपाल। नेक्स्ट ये ठीक है, रिपीट होगा ये, ओके चलो। अठारहवां देखो, अठारहवां सवाल क्या कह रहा है ये, 19 एशियन गेम्स, 19 एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल मिला है हॉकी में, किसको मिला है गोल्ड मेडल इन हॉकी? इसका सही जवाब क्या है? भारत को मिला है gold medal in hockey in Asian Games. अब बात आती है इसके ऊपर सवाल 101% बनेगा ही बनेगा। देखो यहाँ पे जर्मनी ऑप्शन डी, देखो यहाँ पे मैंने ऑप्शन यहाँ पे लिख दिए हैं। पहले Germany F I H world cup जीता 2023 का पुरुषों का। नेक्स्ट नीदरलैंड ने क्या जीता? टोक्यो ओलंपिक में जीता गोल्ड मेडल महिलाओं में। बेल्जियम ने जीता है टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल पुरुषों में। इंडिया ने जीता है ब्रॉन्ज टोक्यो ओलंपिक में 2020। साउथ कोरिया ने क्या जीता है एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल। एशियन गेम्स में ये एशिया कप है, ठीक है। अभी एशियन गेम्स में कितने जीता, किसने जीता है? भारत ने जीता है। एशिया कप में जीता है साउथ कोरिया ने। नेक्स्ट भारत ने, ये इतना बड़ा अच्छा सवाल है, ये पूछा भी गया है, भारत ने अभी अब तक नाइनटीन एटीन नाइंटी फोर से लेके कितने गोल्ड जीते हैं हॉकी में? इसका देखो 8 गोल्ड जीते हैं भारत ने हॉकी में। देखो 1928, 1932, 1936, ठीक है। उसके बाद वॉर डिक्लेयर हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, उसके बाद कुछ ओलंपिक नहीं हुआ। उसके 1948, 1952, 1956, लगातार 3 बार ओलंपिक मेडल उसके 1964 में और 1980 में भारत को मिला है। ऐसे 8 गोल्ड मेडल भारत के खाते में है। उसके बाद 41 साल बाद ब्रॉन्ज मेडल मिला। देखो 1980 के बाद भारत को कोई भी मेडल नहीं मिला था, उसके बाद 41 ईयर के बाद भारत को मेडल मिला, वो भी ब्रॉन्ज। नेक्स्ट एशियन गेम्स में मिले हैं 4 मेडल, ये भी एग्जाम में सवाल पूछा जा सकता है। पहले 1996, 1998, 2014 और 2023। इंडियन हॉकी ने जीता है फाइव वर्ल्ड कप जो दो, जो 2023 में हुआ था। उसके हॉकी कैप्टन कौन है भारत के पुरुषों में? हरमप्रीत, हरमप्रीत सिंह और सविता पुनिया। हरमनप्रीत सिंह और फीमेल में सविता पुनिया। नेक्स्ट देखो डिस्कशन है यहाँ पे। देखो 2024 का ये है, देखो टूर्नामेंट की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, टूर्नामेंट इवेंट ये भी आपका डिस्कशन के लिए मैंने डाला है यहाँ पे। 2024 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला यूएसए में, 2026 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है, अ, इंडिया श्रीलंका में, 28 का ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड और 30 का यूके में। नेक्स्ट देखो 2025 का कहाँ पे होने वाला है? पाकिस्तान में champion trophy, champion trophy T twenty world cup, और 2029 का होने वाला है इंडिया में। नेक्स्ट ये है वर्ल्ड कप 2023 का भारत में अभी चल रहा है, 2027 का साउथ अफ्रीका में, 2031 का भारत में। अगला देखो सवाल, ये सवाल मजेदार है, अच्छा है, ये सवाल एग्जाम में आ सकता है। मैं जो जो बोल रहा हूँ एक तो सवाल से आएगा या फिर ऑप्शन से आपको एग्जाम में रिफ्लेक्ट करेगा। 78वां सेशन हुआ, ठीक है, उसको किसने एड्रेस किया था? हर बार करते प्राइम मिनिस्टर उसको एड्रेस करते, लेकिन इस बार किसने किया एड्रेस? एस जयशंकर, जो भारत के कौन है? फॉरेन मंत्री है। देखो यहाँ पे डिस्कशन, डेनिस फ्रांसिस ये UNGA United Nation General Assembly के प्रेसिडेंट है 78 सेशन के। उसके बाद यूनाइटेड नेशन के चीफ कौन है? एंटोनियो गुटेरस। उसके बाद रुचिरा कंबोज कौन है? UN United Nation permanent representative from India. ये कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है, यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, और यूनिसेफ का भी हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट ये देखो, ये सवाल क्या है कह रहा अगला, ऑर्फन चिल्ड्रन के लिए स्कीम किसने लेके आई है, कौन सा राज्य लेके आया? इसका सही जवाब क्या है? हिमाचल प्रदेश लेके आया है, ऑर्फन के लिए, अनाथ बच्चों के लिए स्कीम लेके आया है, ठीक है। महाराष्ट्र की बात करूं तो ऑर्फन के लिए 1% रिजर्वेशन है इन जॉब, जॉब के सेक्शन में 1% रिजर्वेशन अनाथ लोगों बच्चों को दिया गया है। अगला सवाल देखो, ये सवाल क्या कह रहा है, एनएमडीसी एक प्लांट है, एक स्टील प्लांट है, वो राष्ट्र को समर्पित किया है नरेंद्र मोदी जी ने। ये प्लांट कहाँ पे है? देखो ये प्लांट है छत्तीसगढ़ में, ये छत्तीसगढ़ में ये प्लांट का राष्ट्र को समर्पित कर दिया है। अभी यहाँ पे इलेक्शन है, देखो आंकड़ा मैं आपको बता दूं, यहाँ पे 90 सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है छत्तीसगढ़ में। भूपेश बघेल इसके चीफ मिनिस्टर है। राजस्थान अशोक गहलोत 230 सीट के लिए यहाँ पे इलेक्शन होने वाला है, 200, ठीक है। मध्य प्रदेश में 230 सीट के लिए इलेक्शन होने वाले है, शिवराज सिंह चौहान इसके चीफ मिनिस्टर। तेलंगाना 119 सीट के लिए यहाँ पे इलेक्शन होने वाला है, समझे। और छत्तीसगढ़ के तेलंगाना के सीएम कौन है? के चंद्रशेखर राव। बाकी सब मैंने बता दिया। ओके चलो अगला सवाल देखो, ये सवाल है Atal Bihari Vajpayee disable sports training centre अभी कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? देखो Atal Bihari Vajpayee disable sports training centre ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? ये किया गया है ग्वालियर में, और ग्वालियर में ही अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म हुआ था, ठीक है। पटियाला, आपने ये फिल्म देखी होगी, कौन सी? ओह, दंगल फिल्म देखी है, उसमें दोनों लड़की लोग जाती है एक यूनिट अपने ट्रेनिंग सेंटर में, वो कौन सा होता है? पटियाला में, ठीक है। देखो यहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्पोर्ट्स सेंटर कहाँ पे है? पटियाला में है। उसके बाद साई, साई का मतलब क्या है? स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जो बना था 1984 में, हेड हेडक्वार्टर दिल्ली में है, अनुराग ठाकुर इसके चीफ है। मणिपुर भारत का पहला स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पे सेटअप किया गया है? मणिपुर में। ये फिक्स फैक्ट है, आपको एग्जाम में कभी मिल सकते हैं। कर्णम मल्लेश्वरी दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के चांसलर है। नेक्स्ट, नेशनल डॉल्फिन डे ये किस दिन मनाया गया है? नेशनल डॉल्फिन डे ये मनाया गया है 5 अक्टूबर के दिन। 22 सितंबर को राइनो डे, 12 अगस्त को एलिफेंट डे, 10 अगस्त को लायन डे। देखो यहाँ पे okay, Uttar Pradesh Punjab dolphin aquatic animal ये उनका स्टेट एनिमल है। विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी ये बिहार में है। अगला देखो सवाल, सब पूरा का पूरा सेशन फैक्ट के बेस के ऊपर है और सब लोगों ने सेशन को लाइक करो, किसी ने लाइक नहीं किया तो सब सेशन लाइक लाइक करो जल्दी। ये देखो सवाल, 62वां एडिशन, ठीक है, सुब्रोतो कप अंडर 14 टूर्नामेंट के लिए किसने ऑर्गेनाइज किया है? कौन सा राज्य ऑर्गेनाइज करना है, कौन सा सिटी ऑर्गेनाइज कर रहा है? देखो इसका सही जवाब क्या है? बैंगलोर ऑर्गेनाइज कर रहा है ये सुब्रोतो रॉय।
कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? बैंगलोर कर रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे डिस्कशन, यहाँ पे सौराष्ट्र ने क्या जीता है? रणजी ट्रॉफी जीता है, विजय हजारे ट्रॉफी जीता है। उसके मुंबई ने क्या जीता है? मुश्ताक अली ट्रॉफी जीता है। उसके मोहम्मद मोहन बगान इस टीम ने क्या जीता है? दुरंत कप जीता है और इंडियन सुपर लीग जीता है। 2023 की बात है ये। साउथ जोन ने जीता है, ये क्रिकेट का टीम है, देवधर ट्रॉफी और दुलीप ट्रॉफी। देखो यहाँ पे कंफ्यूजन के बहुत आसार है। Durand cup, Mohun Bagan, Duleep trophy, Deodhar trophy, south zone, ठीक है। अगला सवाल देखो, खुशी गुड इवनिंग, ओके ओके चलो देखो ये सवाल है, भारत ने किस देश के साथ सोशल सिक्योरिटी के लिए एग्रीमेंट किया है? सोशल सिक्योरिटी के लिए एग्रीमेंट किसने किया है भारत के साथ? इसका सही जवाब है अर्जेंटीना ने किया है सोशल सिक्योरिटी के लिए भारत के साथ करार। अब देखो एग्रीमेंट देखते हैं, डिस्कशन इसका। एसएसए मतलब social security agreement with Argentina. अभी सीपीओ में या, अ, सीपीओ में सवाल पूछा था लियोनेल मेसी कौन से खे-, कौन से देश से बिलोंग करते हैं और क्रिस्टियानो रोनाल्डो कौन से देश से बिलोंग करते हैं, ये भी सवाल इसमें पूछा गया है। नेक्स्ट, तंजानिया के साथ मेरीटाइम एग्रीमेंट किया है भारत ने। सऊदी अरबिया के साथ ग्रीन हाइड्रोजन के लिए एग्रीमेंट किया है। शिवाजी के नख, ठीक है, नाखून होते हैं ना, जैसे यहाँ पे वार करते हैं, उसके लिए भी करार किया है, क्योंकि ये अंग्रेजों ने चोरी करके लेके गए हैं कहाँ पे? लंदन में। लंदन की जो म्यूजियम है वहां पे रखा है, अभी उसके लिए करार चल रहा है वो लाने के लिए। नेक्स्ट, इसको बोलते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज, ठीक है, Chhatrapati Shivaji Maharaj. Government of India और आईबीएम, इन्होंने डिजिटल बैंकिंग, डिजिटल स्किल इसके लिए करार किया है। नेक्स्ट, ये देखो 27वां वर्ल्ड रोड कांग्रेस अभी कहां पे आयोजित किया गया था? इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है प्राग। प्राग कहां पे है? चेक रिपब्लिक। आपने ये नाम पहली बार सुना होगा, चेक रिपब्लिक एक यूरोपियन देश है और प्राग इसका कैपिटल है। और ये कहां पे हुआ था? वर्ल्ड रोड कॉन्फ-, अ, कांग्रेस प्राग में हुआ था। अब देखो जोहान्सबर्ग में क्या हुआ था? ब्रिक्स।
न्यूयॉर्क में क्या होने वाला है 2026 में? क्या जी ट्वेंटी होने वाला है? और 2024 में भी क्या हुआ? नाटो भी यहाँ पे हुआ। न्यू दिल्ली में क्या हुआ? एससीओ हुआ, जी ट्वेंटी हुआ, ठीक है। इंडिया में ये कॉमन ऑप्शन है, ठीक है। कजाकिस्तान एससीओ 2024 और यूएई में कॉप 28 ये होने वाला है। Next, pashmina product got GI tag, ये कौन से राज्य से बिलोंग करता है? वन लाइनर है, सीधा कैसे तो आपको तुरंत पता होना चाहिए। जम्मू कश्मीर को मिला है कश्मीरा, पश्मीना प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला है। देखो ये कुछ जीआई टैग है जम्मू कश्मीर से, देखो समझे, रामबन सुलाई हनी, बंदरवा रामजा, राजौरी चिकोरी वुडक्राफ्ट, मशगोम राइस, कश्मीर सैफरॉन और बसोली पेंटिंग, इसको जीआई टैग मिला है जो बिलोंग करते हैं फ्रॉम जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं। ये छह के छह जम्मू कश्मीर से है और आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, ये देखो सवाल, सुंदरबन, सुंदरबन जो पश्चिम बंगाल के पास है, पश्चिम बंगाल बांग्लादेश के पास है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए भारत ने किसके साथ करार किया है? देखो इसका शॉर्ट शॉर्ट आंसर है बांग्लादेश के साथ करार किया है, क्योंकि भारत और बांग्लादेश की बॉर्डर भी सबसे बड़ी बॉर्डर है, 4096 किलोमीटर की बॉर्डर है और इसी में दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बना है, उसको बोलते हैं Sundarban. S S A social security agreement किसके साथ हुआ है? अर्जेंटीना के साथ। इटली के साथ भारत का डिफेंस कॉपरेशन एग्रीमेंट हुआ है और ऑस्ट्रेलिया के साथ हुआ है भारत का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। देखो ओके, प्रोटेक्ट सुंदरबन, इटली के साथ डिफेंस, ऑस्ट्रेलिया के साथ, श्रीलंका के साथ international cruise service with Tamil Nadu. Next ये देखो, सबसे ज्यादा सिक्सेस मारने का रिकॉर्ड अभी एक भारतीय के पास आया है, उनका नाम क्या है? सबसे ज्यादा मोस्ट सिक्सेस, ये भी सवाल एग्जाम में बनेगा ही बनेगा। मैं जो आज एग्जाम में सॉल्व कर रहा हूँ, जो सेशन में कर रहा हूँ, वो एग्जाम में आने के आसार बहुत बहुत ज्यादा है। जो मैं सेशन लेता हूँ सैटरडे का, वो हमेशा आपके लिए इफेक्टिव रहेगा, उसमें से आपको एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। देखो इसका सही जवाब क्या है? रोहित शर्मा, ठीक है, इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है क्रिस गेल्स का। पहले क्रिस गेल्स था, अभी कौन है? रोहित शर्मा है। विराट कोहली सबसे ज्यादा रन है वर्ल्ड कप में विराट कोहली के, सबसे ज्यादा शतक किसके है वर्ल्ड कप में? रोहित शर्मा के है। डेविड वार्नर ने भी हजार रन बनाए फास्टेस्ट, रोहित ने भी बनाए हजार रन फास्टेस्ट। सचिन तेंदुलकर पूरे क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा रन, सबसे ज्यादा शतक, सबसे ज्यादा man of the match award, सब रिकॉर्ड अभी सचिन के पास ही है। देखो अगला सवाल क्या कह रहा है, कौन से फोर्सेस ने, ठीक है, एक ऑपरेशन चलाया है भारतीय को इजराइल से बाहर निकालने के लिए, इवैक्यूएट करने के लिए, ठीक है। इसका सही जवाब क्या है? देखो इसका सही जवाब है ऑपरेशन अजय। ये लॉन्च किया है फंसे हुए भारतीय को निकालने के लिए। बाकी का ऑपरेशन भी आपको पता होना चाहिए। ऑपरेशन देवी शक्ति अफगानिस्तान में फंसे भारतीय को निकालने के लिए ये ऑपरेशन चलाया गया था। ऑपरेशन गंगा यूक्रेन में फंसे भारतीय को बचाने के लिए ये किया गया था। ऑपरेशन दोस्त तुर्की में जब अर्थक्वेक आया था उस वक्त भारत ने चलाया था ऑपरेशन दोस्त। ऑपरेशन कावेरी ये भारत ने चलाया था सूडान में फंसे भारतीयों को लाने के लिए। नेक्स्ट, ये देखो किस देश ने अपना तिरपनवा इंडिपेंडेंस डे अभी सेलिब्रेट किया। इसका सही जवाब क्या है? फिजी ने किया है अपना तिरपनवा इंडिपेंडेंस डे। आपको यह पता होना चाहिए 26 मार्च 1971 को पाकिस्तान आजाद हुआ था। 4 जुलाई 1776 को यूएसए इंडिपेंडेंस हुआ था। श्रीलंका 2 फरवरी 1948 को श्रीलंका आजाद हुआ था। 3 अक्टूबर 1990 को जब वेस्ट जर्मनी और ईस्ट जर्मनी, यहाँ पे बर्लिन वॉर थी, जर्मनी की कैपिटल बर्लिन, ठीक है, ये वॉर गिराई थी और ये यूनियन डे भी मनाया गया है। 1 अक्टूबर 1949 को मनाया जाता है चाइना का नेशनल डे, क्योंकि 1 अक्टूबर के दिन 1949 को चाइना इस धरती पे पैदा हुआ। देखो अगला सवाल ये क्या कह रहा है, यस यस प्रथम हिटमैन, करेक्ट करेक्ट। देखो अगला सवाल क्या कह रहा है ये, ये सवाल देखो बहुत बारीकी से सवाल बनाया गया है, इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया है। इंडिया ने गोल्ड मेडल जीते हैं एशियन गेम्स में, ठीक है, सबसे ज्यादा किस इवेंट में जीते हैं गोल्ड मेडल, ठीक है। अब यहाँ पे देखो शूटिंग में मिले हैं 22, एथलेटिक्स में मिले 29, आर्चरी में 9, हॉकी में टोटल 8 मिले, रेसलिंग में 6 मिले हैं। इसका सही जवाब क्या है? एथलेटिक्स नहीं है, टोटल मेडल मिले हैं 29, पर इसमें से 7 गोल्ड है शूटिंग में और 6 गोल्ड है एथलेटिक्स में, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या है? शूटिंग। पर सबसे ज्यादा गोल्ड, सबसे ज्यादा मेडल किसने लाए हैं? मोस्ट मेडल इवेंट और मोस्ट गोल्ड, ठीक है। अब हॉकी देखो, most gold in combine Olympic, तो हमको पता होना चाहिए 1928, 32, 36, उसके बाद 48, 52, 56, उसके बाद 64 और 80, इसमें भारत को मिला था गोल्ड। रेसलिंग में 6 मेडल मिले भारत को। देखो यहाँ पे गोल्ड मेडल्स के नाम है जो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो पहले ओजस देवताले नागपुर से बिलोंग करते, आर्चरी में मिला है gold. Next Avinash Sable 3000 metre steeplechase gold. ये सब सवाल एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। तेजेंद्र सिंह तूर शॉटपुट में गोल्ड। उसके बाद अन्नू रानी जेवलिन थ्रो गोल्ड। उसके बाद क्रिकेट में, क्रिकेट में मेल और फीमेल दोनों ही स्पोर्ट्स के टीम ने मिला है, भारत को दिया है गोल्ड। आगे देखो ज्योति सुरेखा वेन्नम आर्चरी में gold. Next Neeraj Chopra javelin throw में गोल्ड। पारुल चौधरी 5000 मीटर के इवेंट में गोल्ड। कबड्डी में पुरुष महिला दोनों ही ने जीता है भारत के लिए गोल्ड। हॉकी के पुरुषों में जीता है भारत के लिए गोल्ड। सिफ्त कुमार सम, समरा 50 मीटर शूटिंग में मिला है भारत को गोल्ड। पलक इन्होंने 10 मीटर शूटिंग में दिया है भारत को गोल्ड। नेक्स्ट ये सवाल क्या कह रहा है, ये भी सवाल बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट मतलब इंपॉर्टेंट। देखो यहाँ पे flag bearer during, flag bearer कौन थे ड्यूरिंग क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ 19वें एशियन गेम्स जो हुए थे, हो, हुए थे हांगझाओ चाइना में। फ्लैग बेयरर देखो ऑप्शन तो मैंने साथ साथ लिखे हैं, क्या क्या है इसमें, क्या है खास। देखो इसका सही जवाब क्या है, फ्लैग बेयरर कौन थे, पी आर श्रीजेश। ये ओपनिंग के लिए है, ठीक है, opening closing closing sorry closing के लिए, ठीक है, किसमें, एशियन गेम्स। हरमनप्रीत सिंह और Lovlina Borgohain opening in Asian game. अब यहां पे देखो Bajrang Punia opening in Olympic, ये फ्लैग बेयरर है सब लोग। एमसी मैरी कॉम और मन, मनप्रीत सिंह ये क्लोजिंग ओलंपिक जो टोक्यो में हुआ था। PV Sindhu, Manpreet Singh, PV Sindhu and Manpreet Singh ये ओपनिंग के लिए कहा, किसमें, कॉमनवेल्थ गेम्स में नहीं, ओलंपिक कॉमनवेल्थ गेम्स में, करेक्ट, कॉमनवेल्थ गेम्स में। और शरद कमल और निखत जरीन क्लोजिंग में कॉमनवेल्थ गेम्स में, समझे।
और यहाँ पे टेक चंद और अवनी लेखरा, टेक चंद ये किसके लिए था? ओपनिंग के लिए थे इन पैरा ओलंपिक, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं पैरा ओलंपिक। और अवनी लेखरा जो शूटर है राजस्थान से, ये क्लोजिंग सेरेमनी थी flag bearer in Tokyo para Olympic, समझे? ओपनिंग क्लोजिंग, ओपनिंग क्लोजिंग पे सवाल एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट, प्रोजेक्ट क्यूपर ये न्यूज में था, ये किसका है? प्रोजेक्ट क्यूपर ये किसका है जो न्यूज में था? देखो इसका सही जवाब क्या है? प्रोजेक्ट क्यूपर किसका था? ये था अमेजॉन का, ठीक है। देखो यहाँ पे NSIL new space India limited, उसके बाद Skyroot aerospace, Pixxel, Agnikul Cosmos, Dhruv space और अंतरिक्ष, ये भारत की, मतलब ये पांच है ना पांच भारत की प्राइवेट स्पेस एजेंसी है। और अंतरिक्ष ये क्या है? इंडिया की कमर्शियल आर्म है, ठीक है। मतलब कि कोई भी दुनिया के साथ क-, करार कौन करता है? हम की आपका सैटेलाइट हम भेजते हैं, इसके लिए कौन एग्रीमेंट करता है? अंतरिक्ष करता है। अंतरिक्ष ये मतलब धंधा लाने वाला ये क-, इंस्टीट्यूट है, इस इसरो के लिए बिजनेस लेके आता है। धंधा थोड़ा गलत वर्ड होता है, बिजनेस लेके आता है इसरो के लिए अंतरिक्ष। नेक्स्ट ये देखो सवाल, वनडे वर्ल्ड कप के इतिहास में, वर्ल्ड कप की बात करो, वर्ल्ड कप की बात, ठीक है, हाईएस्ट रन चेस किसने किए हैं? हाईएस्ट रन चेस अभी किसने किए हैं? इसका सही जवाब क्या है? पाकिस्तान, वनडे वर्ल्ड कप में। देखो यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने 428 रन बनाए हैं वर्ल्ड कप में, ठीक है, साउथ अफ्रीका ने 428 रन बनाए हैं वर्ल्ड कप में, हाईएस्ट रन बना है किसी, किसी भी वर्ल्ड कप के इवेंट में, ठीक है। साउथ अफ्रीका की और एक बात है, 2007-8 की बात है ये, ठीक है, तब ऑस्ट्रेलिया ने बनाए थे 434, ठीक है, 50 ओवर में, ठीक है, वनडे की बात कर रहा हूं मैं। और साउथ अफ्रीका की सेकंड जब बैटिंग आई थी तो साउथ अफ्रीका ने बनाए 438 और ये मैच साउथ अफ्रीका जीत गया था, समझे। बहुत बड़ा क्रूशियल मैच था, इंटरनेट पे भी है। और साउथ अफ्रीका 438 डाला ना आप, तभी आपको ये मैचेस दिख जाएगा।
नेक्स्ट देखो ये सवाल क्या कह रहा है, Indian Ocean Rim Association, Indian Ocean Rim Association ये अभी कहां पे किसे प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन का? देखो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है श्रीलंका को अपॉइंट किया गया है president of Indian Ocean Rim Association. देखो इवेंट की बात को तो इंडिया में एससीओ हुआ, जी ट्वेंटी हुआ, यूएसए में 2026 में जी ट्वेंटी होने वाला है, नाटो हुआ, इटली में देखो लिखता हूं यहाँ पे G seven, G twenty, twenty twenty six, Indonesia में आसियान, दुबई में कॉप एटीन, फिजी में हिंदी कॉन्फ्रेंस, कजाकिस्तान में एससीओ। ये 2023 और 24 की बात कर रहा हूं मैं। Next, international girl child day कभी मनाया गया है? इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये किस दिन मनाया गया है? देखो ऑप्शन देखो, आप सिर्फ देख, वीडियो देखो, आपको अलग से मेहनत नहीं करनी है, सिर्फ वीडियो को देखो। इसमें ऑप्शन क्या हो सकता है? देखो इसका सही जवाब क्या है, 11 अक्टूबर को मनाते हैं international girl child day. Discussion देखो यहाँ पे 24 जनवरी, देखो 11 अक्टूबर इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे, 24 जनवरी नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, उसके बाद 11 नवंबर नेशनल एजुकेशन डे, 15 अक्टूबर वर्ल्ड स्टूडेंट डे, आठ तेरह फरवरी नेशनल वुमन डे, 8 मार्च इंटरनेशनल वुमन डे। नेक्स्ट 5 अक्टूबर वर्ल्ड टीचर डे, 5 सितंबर नेशनल टीचर डे। नेक्स्ट ये देखो सवाल, पेडिग्री के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? पेडिग्री इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर अभी कौन बने हैं? देखो इसका सही जवाब क्या है, व-, वरुण धवन बने हैं पेडिग्री के brand ambassador. Shahrukh Khan ICC world cup के लिए जो बीसीसीआई ने बना है इनको, बीसीसीआई ने बनाया शाहरुख खान को ब्रांड एम्बेसडर। सचिन तेंदुलकर को किसके, किस लिए बनाया है? देखो यहाँ पे सचिन तेंदुलकर को आईसीसी के लिए ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। MSD Swaraj motor. Next Mobil के लिए कौन, किसको बनाया? ऋतिक रोशन। नेक्स्ट डब्लू ये फैशन ब्रांड के लिए अनुष्का शर्मा को बनाया ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट इंफोसिस के लिए Rafael Nadal and Iga Swiatek को बनाए। नेक्स्ट कतरीना कैफ को इतिहाद के लिए और यूनिक्लो ये जापान का ब्रांड है इसके लिए बनाए ब्रांड एम्बेसडर। सचिन के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और आईसीसी के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर, साथ ही साथ सेवलॉन हैंड एम्बेसडर भी बना है सचिन को। नेक्स्ट शुभमन गिल को बना है टाटा मोटर्स के लिए ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट देखो which main cricket team Main double pair has got first position in B W F. B W F जैसे पता चला बैडमिंटन, ये तुरंत आना चाहिए। जैसे आईसीसी मतलब क्रिकेट, एफआईएच मतलब हॉकी, बी डब्ल्यू एफ मतलब बैडमिंटन। रैंकिंग में टॉप किसने किया है? इसका सही जवाब क्या है? स्वस्तिक राज रंका रेड्डी एंड चिराग शेट्टी। स्वस्तिक राज रंका रेड्डी एंड चिराग शेट्टी, और इन्होंने भी भारत के लिए दिलाया है गोल्ड इन एशियन गेम्स। इसका सही जवाब क्या है? स्वस्तिक राज रंका रेड्डी एंड चिराग शेट्टी, ये दोनों पेयर में खेलते हैं। आगे रोहन बोपन्ना एंड ऋतुजा भोसले टेनिस में दिलाया है भारत के लिए गोल्ड। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर सिंह संधू, इन्होंने दिया है, दिया है स्क्वैश में भारत के लिए गोल्ड दिया है टेनिस में। नीरज चोपड़ा और अनु रानी, इन्होंने दिया है भारत के लिए गोल्ड इन एशियन गेम्स, किसमें? जैवलिन थ्रो में। देखो यहाँ पे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये महिला खिलाड़ी है जो हरे पट्टे में आपको दिख रही है। पहले पीवी सिंधु बैडमिंटन, साइना नेहवाल बैडमिंटन, उन्नत, अ, उन्नति हुडा बैडमिंटन, ज्वाला गुट्टा बैडमिंटन, श्रुति मंदमा बैडमिंटन। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो ऑरेंज या रेड पट्टी में है, बी साई प्रणीत बैडमिंटन, क्या Kidambi Srikanth badminton, Lakshya Sen badminton, P Kashyap badminton, H S Prannoy badminton से खिलाड़ी बिलोंग करते हैं। अगला देखो सवाल, उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी, कहां पे बनेगी? सही जवाब है अयोध्या में। सांची भारत की पहली सोलर सिटी है। मोधेरा भारत का सोलर विलेज है। कोच्चि भारत का पहला एयरपोर्ट है जो सोलर एनर्जी से चलेगा। नेक्स्ट, 75 ईयर डिप्लोमेटिक टाइज हुए हैं किस देश के साथ? 75 year of diplomatic relationship in October 2023 में हुए थे। ऐसे तो बहुत सारे देश के साथ हुए हैं, लेकिन अक्टूबर 2023 में किसके साथ हुए? 75 साल ये हुए स्विट्जरलैंड के साथ हुए 75 ईयर्स। नीदरलैंड के साथ भी 75 ईयर हुए हैं कंप्लीट भारत के। इटली के साथ भी हुए 75 ईयर्स। फ्रांस के साथ 25 साल कंप्लीट हुए हैं। ठीक है, इजिप्ट के साथ भी 75 साल कंप्लीट हुए। और इंडियन पोस्ट ने इसके लिए एक स्टैम्प का भी, आ, विमोचन किया था रिसेंटली ही। Next, Bharat heavy electronic limited BHEL, Bharat heavy electronic limited के डायरेक्टर कौन अपॉइंट किए गए हैं? भेल के डायरेक्टर कौन अपॉइंट किए? देखो मैं डायरेक्टर बात करो, चेयरमैन नहीं, डायरेक्टर कौन है? देखो इसका जवाब है बानी वर्मा बनी है भेल की डायरेक्टर। अगर मैं भेल की चेयरमैन की बात करूं तो ये है नलिनी सिंघल। ठीक है, नलिनी सिंघल चेयरमैन है और ये फर्स्ट महारत्न कंपनी है।
जो बनी थी 2013 में, समझे। Amarendra Prakash SAIL steel authority India limited के चेयरमैन है। अरुण कुमार सिंह, अरुण कुमार सिंह ओएनजीसी के चेयरमैन है। देखो यहाँ पे टोटल 13 महारत्न कंपनी है, समझे कितनी, 13 है महारत्न कंपनी। देखो पहली SAIL, HPCL, Indian Oil, ONGC, PFC, NTPC, REC, power grid, GAIL, Coal India limited, BPCL और बीएचईएल। और 13वीं कौन सी है? ऑयल इंडिया लिमिटेड, ठीक है, ऑयल इंडिया लिमिटेड बनी है 13वीं कंपनी महारत्न, ये 2023 की बात है ये। नेक्स्ट, गंगा डॉल्फिन को डिक्लेयर किया गया है एक्वेटिक एनिमल, एक्वेटिक एनिमल, ठीक है, कौन से राज्य का? इसका सही जवाब क्या है? देखो इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी चुना गया है गंगा डॉल्फिन को एक्वेटिक एनिमल। देखो एनिमल की बात किया जाए तो ये रिवीजन का पार्ट है आपके लिए। देखो black buck, black buck national animal है, स्टेट एनिमल है, किसका? पीएचए मतलब Punjab, Haryana, Andhra. Next Indian elephant state animal है, किसका? झारखंड, कर्नाटका, केरला। उसके बाद गौर, ये स्टेट एनिमल है, किसका? बिहार और गोवा का। उसके बाद स्नो लेपर्ड स्टेट एनिमल है, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख। मिथुन स्टेट एनिमल है, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल देखो, पहली महिला कौन है जिसे ऑनररी डॉक्टरेट डिग्री मिला है फ्रॉम जेएनयू, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की तरफ से डॉक्टरेट मिला है। इसका सही जवाब क्या है? सामिया सुलुहू हसन, ठीक है। देखो डिस्कशन यहाँ पे, आ, शंकर महादेवन, इनको बर्मिंघम यूनिवर्सिटी की तरफ से डॉक्टरेट मिला है। सुष्मिता सेन वेस्ट बंगाल सरकार की तरफ से उनकी जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने दिया है उनको डॉक्टरेट। सामिया सुलुहू हसन जेएनयू में मिला है doctorate. PT Usha central university of Kerala, इन्होंने दिया है पीटी उषा को doctorate. PT Usha Indian Olympic association की चेयरमैन है। नेक्स्ट, सोलहवां नेशनल एग्रीकल्चर साइंस कांग्रेस अभी कहां पे आयोजित किया गया था? ये किया गया था नागपुर में, ठीक है। नई मुंबई, नई मुंबई में क्या आयोजित किया गया था? International spice congress. INC international, Indian National Congress की पहली बैठक हुई थी 1885 में, कहां पे? मुंबई में हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रेसिडेंट किसे अपॉइंट किया गया? Asia Pacific Institute for Broadcasting and Development. Broadcasting की जैसी बात है, कौन आना चाहिए दिमाग में? अनुराग ठाकुर जो ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है। इसका सही जवाब क्या है? भारत। तमिलनाडु ने श्रीलंका के साथ कौन सा करार किया है? क्रूज सर्विस के लिए करार किया है। बांग्लादेश के साथ किसने करार किया है? भारत ने, फॉर प्रोटेक्टिंग सुंदरबन। अर्जेंटीना के साथ किसके लिए किया है? आ, हाँ, सुंदरबन के लिए। बांग्लादेश के साथ सुंदरबन के लिए और अर्जेंटीना के साथ सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट के लिए। इटली के साथ डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोकिया बन खुलेगा सिक्स जी लैब कौन से जगह में? ठीक है, ये बैंगलोर में, जिसको सिलिकॉन सिटी भी बोला जाता है, जिसे गार्डन सिटी भी बोला जाता है, और कर्नाटका का ये कैपिटल है। यहाँ पे सिक्स जी लैब अभी ओपन होने वाला है। हैदराबाद तेलंगाना का कैपिटल है, चेन्नई तमिलनाडु का कैपिटल है। मुंबई में एप्पल का स्टोर पहला खुला, एप्पल स्टोर ओपन हुआ, समझे। नेक्स्ट, ये देखो सवाल, चौबीसवां मीटिंग सेंट्रल रीजनल काउंसिल का ये कहां पे अभी हुआ? चौबीसवां मीटिंग, देखो चौबीसवां मीटिंग सेंट्रल रीजनल काउंसिल का कहां पे हुआ? इसका सही जवाब है उत्तराखंड में हुआ सेंट्रल रीजनल काउंसिल का मीटिंग। अभी नॉर्दर्न काउंसिल मीटिंग हुआ था कहां पे? पंजाब में। सेकंड शिलोंग देखो, नॉर्थ ईस्ट काउंसिल मीटिंग का हेडक्वार्टर कहां पे है? शिलोंग में है, समझे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आज का आखिरी सवाल, कौन सा राज्य अभी तीन नए डिस्ट्रिक्ट बनाएगा? ठीक है, तीन नए डिस्ट्रिक्ट बनाएगा, मलपुरा, सुजनगढ़ और कुचमन। ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? ये कौन करेगा? राजस्थान। ठीक है, बीच में एक बात आई थी, मध्य प्रदेश उन्नीस नए डिस्ट्रिक्ट भी बनाएगा। ठीक है, देखो ये नम, ये स्टेट है आपके सामने, यहाँ पे इलेक्शन होने वाला है दो हज़ार उन्नीस में, तो आपको आंकड़ा पता होना चाहिए कौन सा जगह पे कितने सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है। राजस्थान में दो सौ सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है, मध्य प्रदेश दो सौ तीस सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है, उसका तेलंगाना एक सौ उन्नीस सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है, छत्तीसगढ़ नब्बे सीट के लिए इलेक्शन होने वाला है। ठीक है, राजस्थान के सीएम कौन है? अशोक गहलोत। मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान। छत्तीसगढ़ के कौन है सीएम? भूपेश बघेल। तेलंगाना के कौन है?
के चंद्रशेखर राव। आगे आने वाली आशंका है कि आपको चार में से चारों के चारों राज्यों में आपको नए चीफ मिनिस्टर दिख सकते हैं, पर आपको गवर्नर आपको सबको कमेंट करना है चारों राज्यों के गवर्नर कौन है, क्योंकि इसके लिए भी सवाल आएगा, क्योंकि गवर्नर ही शपथ दिलाएगा चीफ मिनिस्टर को, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा सेशन सुपर फास्ट सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। कैसा लगा सेशन एक बार बताइए। ओके चलो।